हेलो फ्रेंड, राधे कृष्णा, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो देखिए यहाँ पे निकल रहे हैं हमारे गर्म कपड़े, हमारे नहीं निकल रहे हैं, गुनगुन के निकल रहे हैं। मैं ना इसके फुल स्लीव टी शर्ट ढूंढ रही थी तो देखा इसके कि गर्म कपड़ों में ना फंगस लगी हुई है, तो सारे कपड़े मैं इसमें से निकाल रही हूँ कि आज मैं इनको धुल के डाल दूँगी। और सारे मैं देख रही हूँ कि कौन कौन से कपड़े यूज के हैं और जो इसके छोटे हुए हैं उनको अलग निकाल दूँगी, एक पॉलीथिन में बाँध के रख दूँगी, किसी को दे दूँगी। नीचे आंटी के यहाँ पे जो काम वाली आती है ना, उनका भी बच्चा छोटा ही है गुनगुन से, तो या तो उनको दे दूँगी या फिर सेंटर पे जो काम करती हैं उनमें से किसी को दे दूँगी। तो अभी मैं निकाल के रख दूँगी और ना मेरे को भी आइडिया लग जाएगा कि गुनगुन के लिए सर्दियों के लिए क्या क्या मंगाना है, क्या क्या इसके पास में है। क्योंकि हम जब इसके कपड़े मंगाते हैं ना तो अक्टूबर में ही ऑर्डर कर देते हैं, क्योंकि जैसे ही सर्दियाँ ज़्यादा हो जाती हैं ना तो कपड़े भी काफ़ी महंगे हो जाते हैं और जब हम अक्टूबर में मंगाते हैं ना तो काफ़ी सही प्राइस में हमें मिल जाते हैं। अगर आपको भी अपने लिए, अपने बच्चों के लिए गर्म कपड़े चाहिए ना तो भाई अभी ऑर्डर कर दो, क्योंकि सर्दियों में तो उनके रेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाने वाले हैं। तो यहाँ पे मेरे को भी ना आइडिया लग जाएगा कि मुझे गुनगुन के लिए क्या क्या ऑर्डर करना है, वो मैं अभी एक दो दिन में ही कर दूँगी। तो ये देखिए, ये निकाल लिए मैंने कुछ छोटे कपड़े, इनको पॉलीथीन में डाल के अलग रख दूँगी और जो गुनगुन के कपड़े निकाले उनको मैं डाल दूँगी मशीन में धुलने के लिए। फिर मैं आ गई हूँ किचन में, यहाँ पे मैं गुनगुन के लिए बना रही हूँ सूजी का हलवा और साथ में ही चाय बना रही हूँ, क्योंकि उसको ना जुकाम लगा हुआ है, मौसम ऐसा चल रहा है तो बच्चे इस मौसम में ना बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं। अपने लिए तो मैं बाद में बनाऊँगी, नहा वहा के पूजा वूजा करके, अभी तो पूरा काम पड़ा हुआ है, झाड़ू पोछा सब पड़ा हुआ है। सबसे पहले मैं गुनगुन को फ्री कर दूँगी, फिर उसको स्कूल छोड़ दूँगी, उसके बाद मैं फिर अपना सारा काम करूँगी। और कल ना मैंने टमाटर लिए थे और ये स्वीट कॉर्न भी ली हुई थी, तो टमाटर को मैंने ऐसे ही फ्रिज में रख दिया था। कल मेरे को टाइम ही नहीं मिला इनको धुलने के लिए, तो अभी मैं इनको बास्केट में डाल के धुल के रख दूँगी। फिर मैं इनको सारे टमाटर को साफ़ करके मतलब पहुँच पहुँच के और फिर डब्बे में भर के रखती हूँ। इससे ना टमाटर मेरे काफ़ी लंबी टाइम चल जाते हैं, ख़राब नहीं होते। और दो स्वीट कॉर्न भी निकाल के रख दूँगी, इनकी मैं आज चाट बनाऊँगी, आपके साथ में शेयर करूँगी, अभी थोड़ी देर में ही बनाऊँगी।
आजकल गुनगुन ना साढ़े नौ, दस पे सो जाती है और सुबह छः बजे जग जाती है तो सुबह छः बजे जग के वो मेरे को परेशान करती रहती है तो सात बजे तो फिर मुझको जगना ही पड़ता है और इसके पास मैं सुबह छः बजे से जग के और दस बजे स्कूल जाती है तो काफ़ी टाइम होता है। तो फिर मैं भी इसको एक घंटे के लिए यहाँ पे लेके बैठ गई हूँ कि चल बेटा तू जग सुबह छः बजे, मैं देखती हूँ तेरे को, अगर तू जल्दी जगेगी तो तेरे को <laughs> एक घंटे पढ़ना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे ना बार बार पेंसिल को फेंक देती है, इसका बिल्कुल भी मन नहीं है पढ़ने का, बड़ी मुश्किल से ज़बरदस्ती इसको हाथ पकड़ पकड़ के करवाना पड़ रहा है। उसके बाद फिर मैं नहा कर के आ गई हूँ और यहाँ पे मैं कर रही हूँ पूजा। तो जब तक घर साफ़ नहीं होता है ना, तब तक मेरा पूजा करने का बिल्कुल भी मन नहीं रहता है। तो सबसे पहले झाड़ू पोंछा बर्तन सारा काम जब हो जाता है ना, तभी मैं नहाने जाती हूँ। चाहे फिर मेरे को पूजा के लिए दस बज जाएँ या फिर ग्यारह बज जाएँ, पर मेरे से ना तभी पूजा होती है। घर गंदा रहता है तो फिर पूजा करने में बिल्कुल भी मन नहीं लगता है। और ना इसी चक्कर में मैं काम वाली नहीं लगा पाती हूँ। मैंने कई काम वालियों से बात की है, लेकिन सुबह आने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। कोई कहती है कि मैं बारह बजे आऊँगी, कोई कहती है एक बजे आऊँगी। बारह एक बजे तक थोड़ी ना घर को गंदा रखूँगी, कुछ भी काम करने का मन ही नहीं करेगा जब घर गंदा पड़ा रहेगा तो। फिर मैं कि भाई तुम छोड़ो, मैं खुद ही कर लूँगी, एक घंटे में पूरा काम हो जाता है। मैं तो ये सोच रही थी कि ये एक घंटा मेरा बच जाएगा तो फिर मैं अपना एक घंटा गुन्नू को दे दूँगी, क्योंकि आजकल ना वो सुबह जल्दी उठ जाती है तो फिर वो ऐसे ही घूमती रहती है। जब मैं काम करती हूँ तो मेरे को ना बड़ा दुख होता है कि ये एक घंटा मैं इसको दूँगी तो ये पढ़ लेगी। और जब मैं इसको स्कूल छोड़ के आती हूँ तो फिर खाना पीना बनाने का काम रहता है। घर में काम तो हो ही जाता है, एक लोग रहे या फिर दो लोग रहें, कितने भी रहें तो काम तो बढ़ता ही है, खाना पीना तो बनाना ही रहता है। पूजा करके अभी मैं जा रही हूँ गुन्नू को स्कूल छोड़ने के लिए। इसको मैंने हलवा खिला दिया है और इस चिप्स वगैरह इसके बैग में रख दिए हैं, क्योंकि वहाँ पे ये और तो कुछ खाएगी नहीं, हलवा खा के जा रही है तो। और फिर उधर से मैं दूध और गुन्नू की जो पॉपकॉर्न वगैरह लेके आने थे वो मैं लेकर के आ गई हूँ। दूध मैं सुबह में ही लेके आती हूँ पूरे शाम तक का, क्योंकि दिन में फिर दूध मिलता नहीं है और शाम को फिर जाने का मन नहीं करता है। और पहले पार्क जाते थे तो फिर उधर से ले आते थे और अभी फिर आके सबसे पहले मैं कपड़ों को बाहर डाल दूँगी। धूप तो नहीं निकल रही है आज, लेकिन हवा लगेगी तो ये सूख ही जाएँगे। और जब मैं कपड़ों को बाहर डाल रही थी ना, मेरे को ऐसा लग रहा था कि यार कोई क्या कह रहा होगा कि इनके घर में अभी से गर्म कपड़े निकल आए, क्योंकि मैंने गुन्नू के बहुत सारे गर्म कपड़े धो दिए, कैप वगैरह सब कुछ मैंने धुल दिया है। सारे में ही ना फंगस लग रही थी तो और ज़्यादा ख़राब हो जाते वो, इसलिए फिर मैंने सारे ही धुल दिए।
और देखो अभी ना थोड़ी थोड़ी धूप भी निकल आई है तो इसी से ये सूख जाएँगे। उसके बाद फिर मैं आ गई हूँ किचन में अपने लिए ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। तो आज ना मैं बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। चलिए आपके साथ में भी शेयर करती हूँ। चलिए फिर आपके साथ में भी शेयर करती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने ले लिए हैं काले चने और बादाम। इनको मैंने रात को गला दिया था, अच्छे से गल गए। उसके बाद फिर मैंने उसमें स्वीट कॉर्न डाला, एक बड़े साइज़ का टमाटर डाला है, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। प्याज मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि नवरात्रि चल रहे हैं और इसमें थोड़ा सा खीरा और पनीर होता ना तो मज़ा ही आ जाता, लेकिन मेरे पास में नहीं था तो फिर मैंने नहीं डाला है। और आधा नींबू का रस मैंने इसमें डाल दिया है, बस इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और ये हमारी बहुत ही टेस्टी सी चाट बन के तैयार हो जाएगी। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी है, मुझे तो ना बहुत मज़ा आया इसको खाने में। मैंने सोचा नहीं था कि ये इतनी टेस्टी होगी, मेरे को लगता है ये स्वीट कॉर्न की वजह से टेस्टी बनी है, क्योंकि स्वीट कॉर्न ना मैंने इस चाट में पहली बार यूज़ किए हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थी। तो अब तो मैं ना हर बार इनको डालूँगी। और फिर मैं आ गई हूँ किचन में खाना बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैंने आलू बॉयल होने के लिए रख दिए और फिर मैं आटा लगा दूँगी। तो आज मैं बनाऊँगी आलू के पराठे दोपहर में। वैसे तो रात वाली सब्ज़ी रखी है, दाल रखी है, आलू गोभी की सब्ज़ी रखी है। देखती हूँ या तो मैं चपाती बना लूँगी, वो सब्ज़ी भी यूज़ हो जाएगी, या फिर आलू के पराठे बना लूँगी। तो आलू तो पहले मैं बॉईल करके रख ही देती हूँ, क्योंकि गुन्नू के लिए तो पराठा ही बनाना है, वो तो पराठा ही खाएगी। इस बीच ना मैं अपनी वीडियो भी एडिट करती हूँ तो दो घंटे कहाँ निकल जाते हैं पता ही नहीं चलता, और साढ़े बारह तो यूँ ही बज जाते हैं। तो बस साढ़े बारह बजे फिर मैं गुन्नू को लेने जाऊँगी और अपने इस वीडियो का भी यहीं पे एंड करूँगी। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर न्यू है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।
चिड़चिड़ी सी।